बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि जहाँ पर आप रहते हैं, आपका घर कहाँ पर बना हुआ है? जिस पाठशाला में आप पढ़ने जाते हैं, वो कहाँ पर है? जो अनाज आप खाते हैं रोज़ जो आपका भोजन होता है, चाहे हम बात करें चावल की या गेहूँ की, तो ये सब कहाँ पर उगाए जाते हैं? ये किसी न किसी भूमि पर ही उत्पन्न किए जाते हैं। तो चाहे हम कृषि की बात करें, वो किसी न किसी भूमि पर की जा रही है, चाहे आपका घर हो या हम पाठशाला की बात करें या किसी दुकान की बात करें, ये सभी जो हैं वो किसी न किसी भूमि पर ही स्थित होते हैं। तो बच्चों, आज हम बात करते हैं भूमि संसाधन पर। पिछली कक्षा में हमने देखा था कि संसाधन क्या है, इसका क्या उपयोग होता है और संसाधनों के अलग-अलग प्रकारों पर हमने चर्चा की थी। तो भूमि जो है वो एक महत्वपूर्ण संसाधन है। आज हम इसी भूमि संसाधन पर ही बात करेंगे। तो जैसे अभी हम मैंने कहा कि भूमि जो है वो महत्वपूर्ण संसाधन इसलिए और हो जाता है कि मनुष्य की एक जो अनिवार्य जीवन की मूलभूत आवश्यकता होती है आवास, तो वो आवास का निर्माण करने के लिए हमें भूमि की आवश्यकता तो पड़ेगी ही। आप शिक्षा प्राप्त करने जा रहे हैं तो आपकी शाला के निर्माण के लिए भी हमें भूमि की आवश्यकता होगी। हमारी फिर से वही कि जीवन की मूलभूत अनिवार्य आवश्यकता भोजन, हमें भोजन की आपूर्ति के लिए अन्न का उत्पादन करना होगा और इस अन्न के उत्पादन करने के लिए हमें किसी भूमि की आवश्यकता होगी। फिर हम विकास की बात करते हैं तो इस विकास के लिए हमें जो उद्योग या अलग-अलग प्रकार के विनिर्माण उद्योग की जो हम स्थापना की बात करते हैं, तो इन विनिर्माण उद्योगों की स्थापना के लिए भी हमें किसी भूमि की ही आवश्यकता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि हमारे जीवन की हर मूलभूत आवश्यकता के लिए हमें भूमि या ज़मीन की आवश्यकता होती है और इसीलिए ये हमारे लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन बन जाता है। और इस आवश्यकता इस बात की भी हो जाती है कि इस भूमि की मात्रा, जैसे हम बात करें, हम जिस देश में रह रहे हैं, हमारे भारत देश में जितनी सीमा है इस भारत देश की, तो हमारे पास भूमि की मात्रा तो निश्चित है, उसे बढ़ाया नहीं जा सकता, लेकिन लगातार जनसंख्या जो है वो बढ़ रही है और उस बढ़ती हुई जनसंख्या की जो भोजन की आवश्यकता है, आवास की आवश्यकता है, फिर हम परिवहन आवश्यकता की बात करें, हर प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति तो हमें करनी ही होगी और इन सब के लिए हमको भूमि या ज़मीन की आवश्यकता होगी।
तो इसलिए अभी वर्तमान समय में हम कहें कि भूमि की मात्रा निश्चित है, जनसंख्या लगातार बढ़ रही है, इसलिए अभी आवश्यकता इस बात की है कि इस जितनी भी हमारे पास उपलब्ध भूमि है उसका हम उचित और टिकाऊ तरीके से कैसे उपयोग करें, नियोजित तरीके से कैसे हम इस भूमि उपयोग को, नियोजित तरीके से हम कैसे इस भूमि का उपयोग करें। तो इसमें गहरे चिंतन की भी आवश्यकता है। बच्चों, अभी हमने बात की भूमि की और इस भूमि संसाधन के संदर्भ में जब हम चर्चा कर रहे थे तो हमने देखा भी कि हम इसके अलग-अलग उपयोग की बात कर रहे हैं। उपयोग मतलब अभी जैसे हमने कहा कि हमारा आवास, हमारा आवास किसी भूमि पर बना हुआ है, आपकी पाठशाला है, कहीं पर हमने देखा वहाँ पर अन्न का उत्पादन किया जा रहा है, मतलब वो कृषि कार्य में लगी हुई है, कहीं पर उद्योग स्थापित हैं। तो ये जो भूमि का उपयोग है वो हर जगह अलग-अलग होता है। हर जगह मतलब स्थान के अनुसार तो इसमें परिवर्तन होगा ही, लेकिन हम ये भी देखेंगे कि समय के साथ भी इसमें परिवर्तन होता रहता है। तो समय के साथ कैसे परिवर्तन होगा? अभी हमने बात की कि हमारे भारत देश की जो आ, का जो क्षेत्रफल है या यहाँ जो उपलब्ध भूमि है उसकी मात्रा निश्चित है, लेकिन जनसंख्या लगातार बढ़ रही है ना, तो हो सकता है पहले जितने प्रतिशत भूभाग पर या जितने क्षेत्रफल पर कृषि भूमि उपलब्ध थी, अब चूंकि लगातार समय के साथ जनसंख्या में परिवर्तन हो रहा है और वो परिवर्तन धनात्मक परिवर्तन है, हम लगातार जनसंख्या में वृद्धि की ओर जा रहे हैं, तो उन जनसंख्या की जो आवश्यकता है, एटलीस्ट मूलभूत जो आवश्यकताएं हैं, आवास, भोजन, इसकी आपूर्ति के लिए तो हमें भू, भूमि जो है वो चाहिए ही और अधिक मात्रा में चाहिए। पहले जो दस लोगों के लिए हमें भूमि चाहिए थी, अब हम देख रहे हैं वर्तमान में वो दस गुनी बढ़ गई है, सौ लोगों के लिए हमें भूमि की आवश्यकता है। लेकिन भूमि की मात्रा तो वो सीमित है, वो निश्चित है, हम उसे बढ़ा नहीं सकते। तो इसके लिए क्या करेंगे, जहाँ पर पहले जो बंजर या व्यर्थ भूमि पड़ी थी उसको कृषि के योग्य बनाया जा रहा है नई नई तकनीक का प्रयोग करके, या जो वन भूमि है, वन भूमि में भी हम देखेंगे कि लगातार गिरावट आ रही है। गिरावट आ रही है मतलब हम वन भूमि का विनाश कर रहे हैं, वनों को काट कर या तो हम उसे कृषि भूमि के रूप में उपयोग में ला रहे हैं या फिर वहाँ पर हम आ, कोई विनिर्माण उद्योग लगातार स्थापित करते जा रहे हैं। और इससे हम क्या देख रहे हैं कि वन भूमि की जो वन भूमि का जो क्षेत्रफल है वो लगातार कम होता जा रहा है। तो हमने भी परिवर्तन की बात की कि स्थान के अनुसार तो इसमें परिवर्तन होगा ही, कहीं पर हो सकता है कृषि कार्य में भूमि का उपयोग अधिक होगा, कहीं पर हम देखेंगे उद्योग में इसका उपयोग जो है वो अधिक होता है।
लेकिन अभी हम देखेंगे कि समय के साथ परिवर्तन, तो समय के साथ परिवर्तन में पहले हो सकता है कृषि भूमि का क्षेत्रफल कम था, आ, कम होगा और समय के साथ ये परिवर्तन हुआ, मतलब कृषि भूमि में विस्तार। पहले बंजर भूमि की संख्या अधिक रही होगी या पड़ती भूमि का क्षेत्रफल जो है वो कम रहा होगा और समय के साथ परिवर्तन या समय की मांग के अनुसार हम ये देखेंगे कि अब बंजर या पड़ती भूमि का जो क्षेत्रफल है वो लगातार उसमें गिरावट देखने को मिल रही है। और इसी प्रकार हमने वन क्षेत्रफल की भी बात की कि तो समय और स्थान दोनों के अनुसार जो है इस भूमि उपयोग में हमें परिवर्तन देखने को मिलता है। आइए अब हम बात करते हैं अपने भारत देश के संदर्भ में। हम सभी को पता है भारत का जो क्षेत्रफल है वो बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। अब इस पूरे बत्तीस दशमलव आठ सात जो लाख हेक्टेयर भूमि है हमारे पास, इसमें भी जो भूमि उपयोग का सर्वेक्षण किया गया है वो पूरे हंड्रेड परसेंट भूमि का सर्वेक्षण या भूमि उपयोग का सर्वेक्षण यहाँ नहीं किया गया है। यहाँ पर इस बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में सिर्फ नाइन्टी परसेंट, यदि हम इसे हंड्रेड परसेंट मान ले तो यहाँ पर नाइन्टी परसेंट जो क्षेत्रफल है सिर्फ यहीं पर के भूमि उपयोग का सर्वेक्षण किया गया है और बाकी जो दस प्रतिशत है वहाँ पर भूमि उपयोग, भूमि उपयोग का जो सर्वेक्षण है वो अभी तक नहीं हो पाया है। तो आप सोच रहे होंगे कि कारण क्या है, ये दस प्रतिशत का, दस प्रतिशत जो भूमि उपयोग है उसका पता क्यों नहीं लगा जा, लगाया जा सका है या फिर सर्वेक्षण क्यों नहीं किया गया है। तो बच्चों आपको पता होगा कि हमारे दस प्रतिशत इस भूभाग में हम देखें कि पूर्वोत्तर राज्यों में हम चले जाएं तो घना वनाच्छादन है। इसके साथ ही यदि हम पीओके में चले जाएं, जहां पाक अधिकृत जो कश्मीर वाला क्षेत्रफल है, वहीं चीन के साथ जहां पर हमारे सीमाओं में अंतर्द्वंद चल रहा है, ये सभी जो भाग हैं ये इस दस प्रतिशत क्षेत्रफल के अंतर्गत आते हैं और यहाँ पर भूमि उपयोग का सर्वेक्षण जो है वो नहीं किया गया है। तो हमारे पास अभी हम जो बात करेंगे भूमि उपयोग के संदर्भ में, भारत के भूमि उपयोग के संदर्भ में, तो उसमें हम ये देखेंगे कि उसमें बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर के सिर्फ नब्बे प्रतिशत क्षेत्रफल का ही हम भूमि उपयोग का, भूमि उपयोग पर चर्चा करेंगे। तो आइए हम बात करते हैं कि भूमि उपयोग का वर्गीकरण हम कैसे करें या जितनी भी भूमि हमारे पास है वो किस-किस उपयोग में लाई जा रही है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पूरे इस क्षेत्रफल का कुछ हिस्सा जो है वन भूमि है, उपवन भूमि है, कृषि भूमि है, अकृषि भूमि है, पड़ती भूमि है, बंजर भूमि और चारागाह भूमि या हम जिसे चराई भूमि भी कहते हैं। इतने प्रकार के भूमि उपयोग जो हैं वो हमारे भारत में देखने को मिलते हैं। बच्चों, हम इसको थोड़ा और आगे चर्चा भी करेंगे कि जितने भी प्रकार के इस भूमि उपयोग की हमने बात की तो उसमें समय के साथ हमें क्या परिवर्तन देखने को मिला है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये सारी भूमियाँ हम किसे कहते हैं और किस उपयोग में ये लाई जाती हैं। तो सबसे पहले बात कर लें वन भूमि। वन भूमि जो है, इस भूमि में हम देखेंगे जितना भी क्षेत्रफल होता है वन भूमि का, यहाँ पर वनस्पतियों की अधिकता देखने को मिलती है। मतलब ऐसा क्षेत्र जहाँ पर पूरी तरह से वनस्पतियों का आवरण होगा उसे हम वन भूमि कहते हैं। अब इसमें हम देखेंगे कि इस वन भूमि में तो चाहे कंदमूल हो गया, फल फूल हो गए या अलग-अलग प्रकार की जो औषधियाँ हैं, ये सब मतलब अलग-अलग वनस्पतियों में हमें जो है वो वैरायटी देखने को मिलेगी। अब इसके साथ ही बात करते हैं कि पिछले 60 वर्षों के दौरान हम देखें तो वन भूमि के, वन भूमि का जो प्रतिशत था, पहले जो 14% था, ये इस 14% से बढ़कर 28% हो गया है। हाँ बच्चों, यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात एक और है कि जब हम वन भूमि की बात कर रहे हैं तो आपको ये समझ में आना चाहिए या आपको ये याद रखना होगा कि वन भूमि जो है ये सरकार के द्वारा, शासन के द्वारा घोषित की जाती है कि इतने प्रतिशत क्षेत्रफल जो है वो वन भूमि के लिए है। तो ज़रूरी नहीं है कि जितना प्रतिशत जो क्षेत्रफल घोषित किया गया है उतने पूरे क्षेत्र में आपको वनस्पतियों का या वन का आवरण मिले, ये आवश्यक नहीं है। हो सकता है कि जितना क्षेत्रफल घोषित है उससे कुछ वन थर्ड या वन फोर्थ क्षेत्रफल में ही वनस्पतियों का आवरण हो, बाकी में आ, वर्तमान समय में जो है वो वनस्पति का आवरण ना हो। लेकिन चूँकि शासन ने वो घोषित कर दिया है तो वो जो क्षेत्रफल है वो सिर्फ वनस्पति आवरण के लिए ही या वन भूमि के लिए ही हम कहें कि रिजर्व रखा गया है। मतलब आज नहीं तो फिर कभी भी आगे भविष्य में भी वहाँ पर वन रोपण के लिए या वनस्पति आच्छादन के लिए वो क्षेत्रफल जो है वो आ, हम कह सकते हैं कि रिजर्व रखा गया है। उदाहरण के लिए हम देखते हैं कि देश में वर्ष 2010 की हम बात करते हैं तो वहाँ पर उन्नीस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत जो है वहाँ इतनी प्रतिशत जो ज़मीन है वो वन आच्छादित थी या वनों से ढकी हुई थी। लेकिन एक्चुअल में उस समय पे हम देखेंगे कि जिस भूमि पर वन नहीं है या सरकार के द्वारा वनारोपण नहीं किया गया है, उसमें लगभग 23 प्रतिशत जो है वो घोषित थी आपके वन आवरण के लिए या वन भूमि के लिए। लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि उस समय <clears throat> वर्ष 2010 में सिर्फ उन्नीस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत क्षेत्रफल पर ही वन का आवरण था। मतलब बाकी क्षेत्रफल में वनाच्छा वनाच्छादन तो नहीं है, वनस्पतियों का आवरण तो नहीं है, लेकिन वो रिजर्व रखा गया है। मतलब भविष्य में वहाँ पर वनस्पति रोपण के लिए या उसे वनस्पति आवरण से कवर करने की एक हम कह सकते हैं योजना जो है वो बनाई गई है। लेकिन हम पूरे उस 23 प्रतिशत क्षेत्रफल को वन भूमि के अंतर्गत लेंगे, चाहे पूरे 100 परसेंट यदि हम 23 प्रतिशत को 100 प्रतिशत मानकर चलें तो चाहे वो पूरे 100 परसेंट भूमि में वनस्पति का वर्तमान में आवरण हो या ना हो, लेकिन वो वन भूमि के अंतर्गत ही आएँगे। बच्चों, जब हम वन भूमि की बात कर रहे हैं तो हमें पता है कि वनों से तो हमें लकड़ी मिलती है, उद्योगों के लिए कच्चा माल मिलता है, भोजन की भी प्राप्ति होती है, कंदमूल, फल, ये और इन सब के अलावा इसका महत्व जो है वो और कहीं अधिक है। और कहीं अधिक कैसे है? क्योंकि ये जो वन आवरण वाले या वन क्षेत्र जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड का क्या कर लेते हैं, अवशोषण कर लेते हैं और ऑक्सीजन को उत्सर्जित करते हैं। और हमें पता है कि ऑक्सीजन जो है वो हम और आप जो मनुष्य हैं उनके लिए एक प्राणवायु है। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा इन वनस्पतियों का आवरण होगा या वन भूमि का विस्तार होगा, हमारे लिए ये प्राणवायु जो है शुद्ध और पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो पाएगी। इन सब के अलावा हम देखेंगे, चूँकि ये कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करती है तो ये पूरे वातावरण में या वायुमंडल का जो टेम्परेचर होता है, तापमान को भी ये स्थिर रखने में सहायक होती है, गर्म रखती है वातावरण को। इस प्रकार हम देखेंगे कि जो वन है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही हम देखेंगे कि जो बहुत सारे जीव जंतु होते हैं उनका आवास होता है ये वन। और जब हम इन वनों को अपने उपयोग के लिए, चाहे हम कृषि भूमि की बात करें या हम अलग-अलग प्रकार के उद्योगों की स्थापना की बात करें, इन अपने उपयोग के लिए, अपने स्वार्थ के लिए जब हम इस वन भूमि का विनाश करते हैं तो हम ये देखते हैं कि हम बहुत सारे जीव जंतुओं के आवास को नष्ट कर रहे हैं। इमेजिन कीजिए यदि हम आपके घर को तोड़ दें, ख़त्म कर दें, तो आप तो बेघर बार हो जाएंगे, आपके सामने एक, आप सड़क पर आ जाएंगे, एक समस्या हो जाएगी कि आपको रहने के लिए एक छत चाहिए। तो बेचारे ये जो मौन जीव जंतु हैं, जो मूक है, बोल नहीं पा रहे हैं, अपने विचारों को व्यक्त नहीं कर पा रहे हैं, तो वो कहाँ जाएं? उनका आवाज़ हम क्या कर दे रहे हैं, ख़त्म कर दे रहे हैं। और इसीलिए अभी वर्तमान में हम देखेंगे कि हमारे सामने एक मूलभूत समस्या पर्यावरण या पारिस्थितिकी संतुलन के संदर्भ में है कि बहुत सारे जीव जंतुओं का, का जो आवास, आवास जो है वो नष्ट हो रहा है हमारे वन विनाश के कारण, और इसी कारण से बहुत सारी जो पक्षियों की या जीव जंतुओं की प्रजातियां हैं वो लुप्त प्राय हो जा रही हैं। अब इसके साथ ही हम देखते हैं कि पर्यावरण संतुलन या पारिस्थितिकी संतुलन की जब हम बात करते हैं तो पर्यावरण संतुलन के दृष्टिकोण से ये घोषणा की गई है कि लगभग पूरी भूमि का जो 33% हिस्सा है वहाँ पर वन भूमि का विस्तार होना चाहिए। लेकिन हम देखेंगे कि हमारे भारत में तैंतीस प्रतिशत तो क्या, इससे बहुत कम, लगभग पच्चीस प्रतिशत, लगभग तेईस प्रतिशत भूभाग पर ही जो है वो वन भूमि का आवरण है। लेकिन यदि हम छत्तीसगढ़ प्रदेश की बात करें तो ये वन भूमि या वन आवरण के हिसाब से बहुत देश के संदर्भ में बहुत आगे है, और जितना जो एक शर्त है कि 33% भूभाग पर वन आवरण होना चाहिए, उससे भी इसका प्रतिशत जो है वो बहुत अधिक है। हमारे छत्तीसगढ़ के लगभग इकतालीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत भूभाग पर जो है वो वन आवरण है या वनों का विस्तार है। तो हमारा छत्तीस, हमारे छत्तीसगढ़ की भी जब हम बात करेंगे तो यहाँ इसकी स्थिति ठीक है, आ, लेकिन वहीं उत्तर प्रदेश में हम देखेंगे तो उत्तर प्रदेश में लगभग सिर्फ और सिर्फ पाँच दशमलव सात प्रतिशत भूमि पर ही वनों का विस्तार है। ये एक बहुत चिंतनीय स्थिति है और हम कह सकते हैं कि हमारे लिए गहरे चिंतन का विषय है। और इसके बाद जैसे हम ओडिशा की बात करें तो ओडिशा में भी इकतीस दशमलव तीन छः प्रतिशत भूभाग पर वन का आवरण है। और जितने भी हमारे पूर्वोत्तर राज्य हैं, चाहे हम असम है, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, इन सब की बात करें तो यहाँ पर वन आवरण का प्रतिशत जो है वो हमें काफ़ी अच्छा मिलता है। यहाँ पूरी भूमि के लगभग सत्तर से पचासी प्रतिशत भूभाग पर जो है वो वनों का आवरण मिलता है। अब हम बात करते हैं भूमि उपयोग का दूसरा प्रकार, जिसे हम उपवन भूमि के नाम से भी जानते हैं। तो उपवन भूमि जो है वो ऐसी भी भूमि होती है जहाँ पर बाग बगीचे जो हैं वो लगाए जाते हैं। आप उद्यान तो जाते ही होंगे, पार्क में घूमने के लिए जाते ही होंगे, अपने मनोरंजन के लिए, चाहे हम वीकेंड में छुट्टियों को एंजॉय करने के लिए। तो ऐसे क्षेत्र या भूमि का ऐसा क्षेत्र जहाँ पर बगीचे, बाग बगीचे लगाए हुए हों, जहाँ पर फलदार वृक्ष या विभिन्न प्रकार के जो फल और फूल दोनों ही प्रकार के या औषधीय वृक्ष लगाए गए हों। तो आ, हम ये देखते हैं कि उपवन भूमि जो है आ, अब पिछले समय की हम बात करें, प्राचीन समय की, तो लगभग पिछले 60 वर्षों के दौरान जो है वो इसमें आ, बहुत परिवर्तन आया है और यहाँ के पेड़ों को काटकर जो भूमि थी उसे कृषि और अन्य कार्यों में उपयोग के लिए लगा लिया गया है। तो इसी प्रकार हम देखते हैं कि जो पिछले 60 वर्षों में साठ वर्ष, पिछले 60 वर्ष के दौरान जो भूमि उपवन भूमि के अंतर्गत 7% भूमि आती थी, अब वो घटकर सिर्फ 1% रह गई है, क्योंकि जितनी भी देश में उपवन भूमि थी उसे या तो कृषि कार्य में उपयोग कर लिया गया है और या फिर कृषि के अतिरिक्त अन्य कार्यों में भी इसका उपयोग किया जा रहा है यहाँ के पेड़ों को काटकर। अब कृषि, अब भूमि उपयोग का तीसरा प्रकार हम देखते हैं, कृषि भूमि या एग्रीकल्चर लैंड। कृषि भूमि क्या है? हम सभी को पता है कि हमारे भारत देश की लगभग पचहत्तर प्रतिशत और अस्सी प्रतिशत जो जनसंख्या है वो कृषि कार्य में लगी हुई है और यहाँ के हम ये कह सकते हैं रोजगार का एक प्रमुख माध्यम या साधन जो है वो कृषि ही है। ये यहाँ लोगों को भोजन तो प्रदान करता ही है, इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि बहुत सारे जो उद्योग हैं उनके लिए कच्चा माल भी कृषि के माध्यम से ही प्राप्त होता है। फिर चाहे आप शक्कर उद्योग की बात कर लें, सूती वस्त्र उद्योग की बात कर लें, ऐसे बहुत सारे उद्योग के लिए कच्चा माल जो है वो कृषि से ही प्राप्त होता है। अब हम देखें कि लगभग देश की हम बात कर रहे हैं तो जो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में बयालीस प्रतिशत भूभाग जो है वो उस पर कृषि की जा रही थी। अब आज या वर्तमान के समय में, वर्तमान में हम देखते हैं कि लगभग छियालीस प्रतिशत भूभाग पर कृषि कार्य हो रहा है। मतलब पहले की अपेक्षा जो है वो अब कृषि भूभाग में वृद्धि हुई है और कारण वही है, हम, हमने अभी पहले चर्चा भी की थी कि जनसंख्या में लगातार जो है वो वृद्धि हो रही है और सभी के भोजन की आवश्यकता को पूरा करना है, इसलिए कृषि भूमि में हमें लगातार वृद्धि की जो प्रवृत्ति है वो देखने को मिलती है। लेकिन यदि हम बात करें लगभग 1970 के आसपास, तो हम देखेंगे कि 1970 के बाद से ये कृषि भूमि का जो विस्तार है वो रुक गया है और ये लगभग स्थिर सी बनी हुई है। हाँ, उन क्षेत्रों में जहाँ पर सिंचाई का विस्तार हुआ है, सिंचाई के विस्तार के कारण भी जो है वो जिन क्षेत्रों में सिंचाई सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी वहाँ सिंचाई की सुविधाएं उपलब्ध कराकर वहाँ पर कृषि कार्य जो है वो किया जा रहा था। लेकिन हम देखेंगे कि सिंचाई के विस्तार के कारण भी उसी ज़मीन पर, मतलब खरीफ मौसम में तो हम देखेंगे कि भारत जो है वो पूरा मानसून पर निर्भर होता है और भारतीय जो कृषि है वो पूरी तरह से मानसूनी वर्षा पर निर्भर होती है। तो खरीफ मौसम के दौरान तो मानसूनी वर्षा से सिंचाई की पूर्ति हो जाती है, लेकिन बाद के मौसम के लिए तो वहाँ पर सिंचाई सुविधाएँ जो हैं वो उपलब्ध कराई जाती हैं। और चूँकि इन ये क्षेत्र जो है वो लगभग अब स्थिर बना हुआ है, तो हम देखेंगे कि उसी भूमि पर सिंचाई का विस्तार करके उतने ही क्षेत्रफल पर दो से मतलब दो या दो से अधिक फसलें जो हैं वो ली जा रही हैं। लेकिन हम एक समस्या देखेंगे कि भारत का जो भारत का जो पूरा क्षेत्रफल है उसके लगभग 38.75 परसेंट हिस्से में ही जो है वो पूरी भूमि जो है कृषि भूमि सिंचित है। और उसी प्रकार से हम देखेंगे कि इन्हीं क्षेत्रों में एक से एक से अधिक फसलें जो हैं वो ली जा सकती हैं, लेकिन बाकी क्षेत्रों में ये एक आ, समस्या बनी हुई है अभी भी। अब कृषि भूमि के बाद अगला वर्गीकरण हम देखते हैं अकृषि भूमि। तो अकृषि भूमि के अंतर्गत हम आ, वो सभी जमीन को लेंगे या सभी भूमियों की बात करते हैं जहां पर खेती नहीं की जा सकती। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है आपको, कृषि और अकृषि भूमि, जहां पर कृषि कार्य नहीं किया जा सकता ऐसी सारी भूमि जो है वो आपके अकृषि भूमि के अंतर्गत आती है। तो आप बताइए जरा कि ऐसे कौन से क्षेत्र होंगे जहां पर जो जहां पर कृषि का कार्य नहीं किया जा सकता या जो अकृषि भूमि के अंतर्गत आएंगे। तो आप बता सकते हैं कि जितने भी हिमाच्छादित क्षेत्र हैं, पर्वतों की भी ऊंची चोटियों वाले क्षेत्र या जो सदा बर्फ से ढके रहते हैं, हमेशा हम उत्तरी भाग में चले जाएं, हिमालय के ऊंची पर्वतीय जो चोटियां हैं या उच्च पर्वतीय भूभाग हैं वहाँ पर चले जाएं जो हमेशा बर्फ से ढके रहते हैं, तो वहाँ पर कृषि कार्य नहीं किया जा सकता। जो मरुस्थलीय क्षेत्र हैं जहाँ पर मरुस्थल इतना ज़्यादा है कि वो रेत के टीले जो हैं हवाओं के द्वारा स्थानांतरित होते रहते हैं, ऐसे क्षेत्रों ऐसे क्षेत्र जो हैं वो अकृषि क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। इसके साथ ही साथ जहाँ पर मकान बना हुआ है, मतलब जो आवासीय क्षेत्र है, वहाँ पर भी हम कृषि कार्य नहीं कर सकते। या जहाँ परिवहन का विकास हुआ है, चाहे हम सड़क परिवहन की बात करें या हम रेल परिवहन की बात करें, तो जो परिवहन के दृष्टिकोण से विकसित क्षेत्र हैं वहाँ पर भी जो है वो इस क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आएंगे, मतलब वो सारी भूमि जो है वो अकृषि भूमि के अंतर्गत आएगी। अब इसके साथ ही साथ और क्या हो सकता है, जहाँ पर तालाब है, झीलें हैं, नदियाँ हैं, तो हम उनके ऊपर तो कृषि नहीं कर सकते ना, तो ये सारी भूमि भी जो है वो आपके अकृषि भूमि के अंतर्गत आती है। और पिछले कुछ वर्षों के दौरान हम ये देखेंगे कि देश में जो औद्योगिकरण का विकास हुआ है, इस औद्योगिकरण के विकास के कारण भी जो है अकृषि भूमि का विस्तार जो है वो बढ़ा है। मतलब चाहे कृषि भूमि हो या फिर वन भूमि हो, उपवन भूमि हो, बंजर भूमि, पड़ती भूमि, इन सब के क्षेत्रफल में क्या किया जा रहा है, उद्योगों का विस्तार किया जा रहा है। तो जो शासन है वो इन भूमियों का अधिग्रहण करके इन क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना कर रही है। अब इसके बाद हम देखते हैं पड़ती भूमि। पड़ती भूमि आ, हम अक्सर देखते हैं, यदि आप ग्रामीण परिवेश से हैं तो आपको ये पता ही होगा कि भूमि का जो उपजाऊपन है उसे बढ़ाने के लिए आ, जो कृषि भूमि है उसको एक साल के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, मतलब वहाँ पर कोई भी किसी भी प्रकार के फसल का उत्पादन नहीं किया जाता, तो हम इसे क्या कहेंगे? पड़ती भूमि। अब ये पड़ती भूमि भी जो है वो दो प्रकार से होती है। एक पड़ती भूमि जिसमें भूमि का उत्पादन, उपजाऊ क्षमता जो है उसकी उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के दृष्टिकोण से जब हम एक साल तक वहाँ पर कोई फसलें नहीं लेते, खाली छोड़ देते हैं, तो उसे हम उसे भी पड़ती भूमि करते हैं। लेकिन ये या तो जब हम इसे एक साल के लिए छोड़ रहे हैं तो इसे नवीनतम पड़ती भूमि कहेंगे, नवीन पड़ती भूमि। और कहीं पर हम देखते हैं कि पाँच साल या उससे भी ज़्यादा जो है वो भूमि को ऐसे ही खाली छोड़ दिया जाता है, तो इसे पुरातन पड़ती भूमि जो है वो कहते हैं। और पुरातन पड़ती भूमि के बारे में हम बात करें तो हम देखेंगे कि जब भूमि को बहुत ज़्यादा, मतलब पाँच साल से और ज़्यादा, आठ साल दस साल तक के लिए भी यदि हम उसे ऐसे ही खाली छोड़ देते हैं तो कुछ समय के बाद उस भूमि के बंजर होने की समस्या जो है वो हमारे सामने आती है। तो ये हो गई पड़ती भूमि। अब हम बात करते हैं बंजर भूमि पर। बंजर भूमि ऐसी भूमि होती है जिसमें कृषि की जो संभावना है, कृषि कार्य करने की संभावना बहुत कम होती है। ये बंजर भूमि भी दो प्रकार की होती है। पहली बंजर भूमि वो होती है जिसमें कृषि कार्य नहीं किया जा सकता। अब ये कौन से क्षेत्र होंगे? बहुत ज़्यादा बंजर या बीहड़ और खड्ड वाले क्षेत्र को हम इसके अंतर्गत लेंगे। इसके साथ ही साथ जो पहाड़ी भूभाग होते हैं वो भी इस बंजर भूमि के अंतर्गत आते हैं। अब बंजर भूमि में हम दूसरा इसका प्रकार देखेंगे, ऐसी भूमि या भूभाग का ऐसा क्षेत्र जहाँ पर भू संरक्षण की विधियों के द्वारा या तो हम वानिकी का या फिर कृषि का विकास कर सकते हैं। अब भू संरक्षण की विधियाँ मतलब अभी वर्तमान में तो हम उसमें कृषि कार्य नहीं कर सकते, ना किसी भी प्रकार की वानिकी का आ, वानिकी का उत्पादन कर सकते हैं, वानिकी के रूप में उसे प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि आ, वो भूभाग जो है वो बंजर पड़ा हुआ है, अनुपजाऊ है, वहाँ पर की जो मिट्टी है वो एकदम उसमें उपजाऊपन नहीं के बराबर है। लेकिन हम उसमें सिंचाई की व्यवस्था करके, उर्वरकों या खादों का प्रयोग करके हम या और अलग-अलग प्रकार की जो नवीनतम तकनीकियां हैं उसका प्रयोग करके हम उसे वानिकी के प्रयोग में ला सकते हैं या कृषि के प्रयोग में ला सकते हैं।
और हम बार-बार जो बात कर रहे हैं कि भूमि की मात्रा निश्चित है, जनसंख्या लगातार बढ़ रही है और इसी कारण हम देख रहे हैं कि जो पिछले 40 वर्षों के दौरान ये बंजर भूमि का जो प्रतिशत 21 प्रतिशत था भारत में, अब वो बहुत कम रह गया है और लगभग 10 प्रतिशत भूभाग ही जो है या क्षेत्रफल जो है वो बंजर भूमि के अंतर्गत आती है, क्योंकि भूमि की आवश्यकता बढ़ रही है, चाहे कृषि के लिए हो या उद्योग के लिए हो। तो हम क्या देखेंगे, हम क्या देख रहे हैं कि इन सभी जो क्षेत्र है, बंजर भूमि वाले जो क्षेत्र हैं, उनका तकनीक का प्रयोग करके, प्रौद्योगिकी के प्रयोग के द्वारा इसे किसी न किसी उपयोग में लाया जा रहा है। तो हम ये दोनों प्रकार की जो बंजर भूमि की बात किए तो हम उसमें देखेंगे कि दूसरा जो, दूसरी जो विधि थी उसमें तो हम भू संरक्षण की विधियों के द्वारा उसे वानिकी या कृषि के रूप में प्रयोग में ले आए, लेकिन जो पहली वाली जो हम बात कर रहे हैं उबड़ खाबड़ भूमि या खड्ड वाली भूमि, पहाड़ी भूभाग जो है, उसे हम अन्य उपयोग में ला सकते हैं। जैसे या तो वहाँ पर कोई उद्योग स्थापित किया जा सकता है, या फिर हम देखेंगे कि किसी भी प्रकार से परिवहन का जो विस्तार है या आवासीय भूमि के रूप में ऐसे क्षेत्र को जो है वो उपयोग में लाया जा सकता है। अब बंजर भूमि के बाद हम बात करते हैं चराई भूमि। चराई भूमि जो है वो स्थायी चारागाह भूमि होती है। आप अपने गांव में भी देखते होंगे कि गांव का एक जो बाहरी भूभाग, बाहरी क्षेत्र होता है वो चारागाह भूमि होती है, तो इसे हम चराई भूमि कहते हैं। और ये सार्वजनिक उपयोग के लिए होता है, इसमें किसी एक का स्वामित्व या किसी एक का अधिकार नहीं होता। वो यदि हम ग्राम पंचायत के अंतर्गत चारागाह भूमि की बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि वहाँ पर गांव के जितने भी लोग हैं उन्हें वो अधिकार होता है कि वो अपने पशुओं को वहाँ पर जाएं और उन, उन चारागाह के रूप में उसका प्रयोग कर लें, या फिर ये एक ऐसे, ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ से जो ग्रामीण महिलाएं हैं वो ईंधन के रूप में लकड़ियाँ भी, जलाऊ लकड़ियाँ भी यहाँ से ले जा सकती हैं। तो हमने बात की भूमि उपयोग का अलग-अलग जो वर्गीकरण हमने देखा और इसमें जो परिवर्तन है, इस परिवर्तन को भी आइए हम इस ग्राफ के माध्यम से समझते हैं।